नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज की अखबारों में जो सुर्खियाँ रही हैं वो UPPSC से जुड़ी हुई सुर्खियाँ ज़्यादा रही हैं इसमें, तो इसके बारे में ही हम आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो UPPSC में आपको जैसा कि मालूम है, डॉक्टर प्रभात कुमार ने चार्ज संभाल लिया है अध्यक्ष के पद का। तो उन्होंने, उन्होंने बोला है कि जो भी विज्ञापन अब UPPSC के द्वारा निकाला जाएगा उसमें जो समय लगेगा भर्ती होने का, विज्ञापन निकलने से ज्वाइनिंग तक का, वो एक साल के अंदर ही सब काम पूरा होगा। कल के अपने स्टेटमेंट में भी उन्होंने बोला था कि करीब UPPSC संघ लोक सेवा आयोग करीब सवा साल का समय लेता है, हम उससे भी कम समय लेंगे। और आज ही उन्होंने यह बयान दे दिया है कि एक साल के अंदर ज्वाइनिंग कराएँगे। आगे की जो वैकेंसी निकलेगी उसकी जिम्मेदारी ये लेंगे और जो पीछे की वैकेंसीज है उनके लिए भी इन्होंने अच्छे संकेत दिए हैं कि जल्द से जल्द इन सभी परीक्षाओं के Result जारी होंगे। इसमें पी सी एस जे है, आर ओ है, ए आर ओ है और पी सी एस की परीक्षा है, एल टी ग्रेड की परीक्षा है और जे ई की परीक्षा है। शिक्षा मित्रों के लिए एक खुशखबरी है कि सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से जवाब तलब किया है कि शिक्षा मित्रों को उत्तर प्रदेश में कम वेतन क्यों दिया गया। तो आइए दोस्तों, इन सभी खबरों का एनालिसिस करते हैं। ये पहली खबर देखिए, दैनिक जागरण में छपी हुई खबर है ये। विज्ञापन की तारीख से एक वर्ष के अंदर होगा चयन। ये अध्यक्ष की कुर्सी पर संभालते ही डॉक्टर प्रभात कुमार ने एक्शन में आ गए हैं और पहली बैठक में अधिकारियों से दो टूक कह दिया कि पारदर्शिता व निष्पक्षता से समझौता नहीं होगा। हर चयन प्रक्रिया अभ्यर्थी की प्रतिभा के आधार पर ईमानदारी से पूरी कराई जाएगी। विज्ञापन की तारीख से एक वर्ष के अंदर हर भर्ती का चयन अनिवार्य रूप से पूरा होगा। उन्होंने कहा कि आयोग की लंबित परीक्षाओं व परिणामों पर तेजी से काम शुरू किया जाए। आयोग में दक्षता, प्रभावशीलता तथा प्रक्रियाओं में सरलीकरण के लिए भी कार्रवाई की जाएगी। इसकी प्रतिष्ठा को पुनः पुनर्स्थापित करना इनकी सर्वोच्च प्राथमिकता है। तो अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है, अभ्यर्थी इस खबर से बहुत खुश होंगे और बहुत सारे अभ्यर्थी इनको ट्वीट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि जिनकी भर्तियां फंसी हुई हैं और वो लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। आशा है कि डॉक्टर प्रभात कुमार उनका अनुसरण करेंगे और जिस तरह से बातें कर रहे हैं, जिस तरह से स्टेटमेंट दे रहे हैं, इसी तरह से काम भी करेंगे, जिससे कि आयोग की गरिमा की पुनः वापसी होगी। पीसीएस 2017 मेंस, जेई भर्ती 2013 की लिखित परीक्षा का Result तीन साल से फंसा हुआ है। इन परीक्षाओं के Result जारी किए जाएँगे। आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह मेंस का परिणाम भी अटका हुआ है, इसको भी जारी किया जाएगा। ये सारी परीक्षाएँ डॉक्टर प्रभात कुमार की प्राथमिकता में आती हैं और अब इन्होंने अध्यक्ष पद संभाल लिया है, तो इन परीक्षाओं पर जल्द से जल्द Result निकाला जाएगा। इसके साथ साथ एक और परीक्षा है, वो है एलटी ग्रेड की। इसके बारे में भी डिसीजन लेना है क्योंकि इसका मैटर कोर्ट में चल रहा है। सात विषयों के Result जारी कर दिए गए हैं, पंद्रह विषय हैं कुल, और आठ विषयों के Result अभी जारी होने हैं, उसके बारे में भी इनको डिसीजन लेना होगा। और बाकी सात विषयों का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का था काम, उसको भी रुकवा दिया गया है, उसके बारे में भी डिसीजन लेंगे। तो उम्मीद है कि डॉक्टर प्रभात कुमार की अध्यक्षता में आयोग अपने पुराने पैटर्न पर वापस आएगा। बीच में आयोग काफ़ी अच्छा चल रहा था, एक साल के अंदर ही, एक से डेढ़ साल के अंदर ही पीसीएस की वैकेंसी कंप्लीट हो जाती थी, लेकिन अब फिर लेट हो गया है। शिक्षा मित्रों के लिए एक खबर है कि शिक्षा मित्रों को कम वेतन देने पर सरकार से जवाब किया है। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को यूपी सरकार को जारी किया नोटिस। और इसके साथ साथ एक खबर और है, प्रैक्टिकल में तीस नंबर, तीस में से उनतीस नंबर लिखित में मिला शून्य, तो इंटर के छात्र ने हाई कोर्ट में चुनौती दी है। तो दोस्तों ये जो मैटर है शिक्षा मित्रों वाला, इसमें एक याचिका जारी की गई है। उसमें कहा गया है शिक्षा मित्रों को राज्य सरकार से 25 जुलाई 2017 से मानदेय मिलना था, लेकिन सरकार ने मानदेय अगस्त 2017 से जारी किया। यह सुप्रीम कोर्ट के आदेश का उल्लंघन है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार से कहा था कि शिक्षकों को समायोजन से पूर्व की स्थिति में रखने की जिम्मेदारी सरकार की होगी। और याचिकाकर्ता ने कहा कि समायोजन से पूर्व की स्थिति एक लाख चौबीस हजार प्रशिक्षित स्नातक शिक्षा मित्रों की है। तो इन सभी प्रशिक्षित स्नातक शिक्षा मित्र जो है एक लाख चौबीस हजार, इन सभी को इसका लाभ मिलेगा अगर सरकार इनको जो कम वेतन दी है उसको अगर उसकी भरपाई करती है और इनको वेतन देती है तो। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ खबरें जिनके बारे में हमने चर्चा किया। आगे भी इस तरह की खबरों पर हम चर्चा करते रहेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।